बजट कैटेगरी स्मार्टफोन के बारे में अगर बात किया जाए तो हाल फिलहाल में दो नया स्मार्टफोन लॉन्च हुआ है। एक है Realme की तरफ से Realme C11 जो लॉन्च हुआ है साढ़े सात हज़ार रुपये में, दो जी बी रैम बत्तीस जी बी रोम के साथ। और एक स्मार्टफोन लॉन्च हुआ है इन्फिनिक्स की तरफ से जो है Infinix Smart 4 Plus, जिसका प्राइस रखा गया आठ हज़ार रुपये, सात हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये with three G B RAM and thirty two G B ROM. दोनों स्मार्टफोन काफ़ी बढ़िया है उसके अपने प्राइस रेंज में, हालांकि दोनों को लगभग सेम कैटेगरी में हम लोग रख सकते हैं। और आज करते हैं यही दोनों फोन का एक स्पीड टेस्ट। तो चलिए सबसे पहले रीस्टार्ट करके स्टार्ट करते हैं। जी हाँ, रीस्टार्ट करके स्टार्ट करते हैं। सो, यहाँ पर क्लियरली Realme बहुत फास्ट यहाँ पर बूटअप हुआ इन कंपेयर टू इन्फिनिक्स। जी हाँ, इन्फिनिक्स का बूटअप जो टाइम था वो काफ़ी लेट था जैसे आपने देखा। सो बूटअप के मामले में नो डाउट Realme ने काफ़ी अच्छा काम किया। मैं जल्दी से यहाँ पर एक इन्फॉर्मेशन आप लोगों के लिए चेक करके दिखाता हूँ एग्जैक्टली। ये है डेफ चेक, ये जनरली इंटरनल इन्फॉर्मेशन निकाल के आप लोगों को बताता है क्या है क्या नहीं है। अगर हार्डवेयर देखा जाए यहाँ पर Helio G35 है। सरप्राइजिंगली मुझे पता नहीं इन्फिनिक्स में ये खाली P22 दिखाता है, बेसिकली ये A25 है, लेकिन मैंने बहुत सारा एप्लीकेशन चेक किया वहाँ पर P22 ही दिखा रहा है। I don't know, इसीलिए आप लोगों को दिखाने के लिए ये वाला मैंने ऐसा किया। तो चलिए मैं सबसे पहले यहाँ पर जो चीज़ है मैं सब कुछ क्लियर कर देता हूँ। और बेसिकली अगर देखा जाए इसमें तीन जी बी रैम है, इसमें दो जी बी रैम है, और यहाँ पर basic one point three four G B के रैम आसपास खाली है, और यहाँ पर eight seventy M B RAM खाली है। तो रैम मैनेजमेंट में दोनों ही लगभग ठीक ठाक है, लेकिन यहाँ पर ज़्यादा रैम मिलता है, यहाँ पर कम रैम मिलता है। और मैं आपको दिखा दूँ यहाँ पर मेरा वाईफाई कनेक्टेड है और मेरा वाईफाई का जो स्पीड है which is hundred M B P S speed है। तो चलिए जल्दी से थोड़ा बहुत स्पीड टेस्ट करते हैं। सबसे पहले हम लोग स्टार्ट करते हैं जो बेसिक एप्लीकेशन जो हम लोग हमेशा इस्तेमाल करते हैं which is a Facebook. So Facebook लगभग सेम ही टाइम में खुला, लेकिन मुझे लगता है इन्फिनिक्स ने थोड़ा सा फास्ट खोला है। उसके बाद देखते हैं Instagram. तो Instagram यहाँ पर काफ़ी फास्ट खोला है Realme C11 में इन कंपेयर टू इन्फिनिक्स, क्योंकि यहाँ पर फास्ट खोला था। अभी ट्राई करते हैं यूट्यूब। यूट्यूब का देखते हैं, लगभग दोनों लगभग सेम ही है, ज़्यादा डिफरेंस नहीं है दोनों का, मुझे लगता है सेम ही है। नेक्स्ट है Twitter. Twitter में मुझे लगता है आपका इन्फिनिक्स ने थोड़ा सा बेटर काम किया, थोड़ा सा फास्ट ओपन हुआ। नेक्स्ट हम लोग चले जाएंगे Flipkart पे। रोज़मर्रा की ज़िंदगी में हम लोग इस्तेमाल करते हैं ये वाला एप्लीकेशन। Flipkart भी यहाँ पर इन्फिनिक्स ने काफ़ी बढ़िया तरीके से ओपन किया, फास्ट ओपन किया। नेक्स्ट है अमेजन। अमेजन देखा जाए स्प्लिट सेकेंड फास्ट था रियलमी, लेकिन मोर और लेस इन्फिनिक्स से पीछे नहीं था, दोनों लगभग सेम है। सो अब अगर कोई मल्टीटास्किंग देखा जाए यहाँ पर सभी एप्लीकेशंस ऑलरेडी है, और यहाँ पर one point eight G B अभी भी खाली है अगर मेमोरी इस्तेमाल देखा जाए। यहाँ पर six hundred forty eight M B है। सो मैं क्लियर कर देता हूँ सब कुछ। क्लियर करने के बाद मैं एक बार स्पीड टेस्ट करके आप लोगों को दिखाता हूँ एग्जैक्टली स्पीड टेस्ट का परफॉर्मेंस यहाँ पर कैसा निकल के आता है। सो, दोनों ही मेरा ऑलरेडी कनेक्टेड है आ, मेरे वाईफाई से। अभी जल्दी से मैं दिखाता हूँ कि कैसा है ये वाला।
तो यहाँ पर जैसे आप देख पा रहे हो एरर हो गया है। एक्चुअली uh, रियलमी का ये एक दिक्कत है, रियलमी में एप्लीकेशन बहुत ज़्यादा क्रैश होता है। सो ये वाला दिक्कत मैंने काफ़ी बार नोटिस किया है। तो यहाँ पर मैं ऑलरेडी थर्ड टाइम स्टार्ट कर देता हूँ इन्फिनिक्स में, और यहाँ पर अभी सेकेंड टाइम हो रहा है। सो, अगर रिजल्ट्स देखा जाए रियलमी ने थोड़ा सा बेटर काम किया in terms of speed as concern, लेकिन कुछ कुछ जगह पर इन्फिनिक्स ने भी काफ़ी अच्छा स्पीड यहाँ पर डाला है। For an example upload speed 75.6 Mbps तक है मैक्सिमम स्पीड। सो यहाँ पर ओवरऑल मोर और लेस सेम है, लेकिन एक चीज़ ध्यान में रखना पड़ेगा, इन्फिनिक्स का एप्लीकेशन कंटिन्यूसली चला है और रियलमी का एप्लीकेशन ऑलरेडी क्रैश हो चुका था, तो ये एक चीज़ आपको ध्यान में रखना पड़ेगा। चलिए अभी खोलते हैं पबजी मोबाइल। तो यहाँ पर रियलमी ने बहुत जल्दी इस गेम को लोड किया और इन्फिनिक्स में अभी भी गेम लोड हो रहा है और फाइनली ये लोड हो गया है। सो नो डाउट टाइमिंग के मामले में ये काफ़ी फास्ट है। मैं और एक चीज़ आप लोगों को दिखाना चाहता हूँ विच इज़ द ग्राफिक्स. तो मैं जल्दी से जाता हूँ सेटिंग्स में और ग्राफिक्स कंट्रोल्स में एक बार देख लेते हैं क्या है। एक्चुअली इसका जो आ, मतलब स्लोनेस है, टच रिस्पॉन्स है काफ़ी कम है, आ, मतलब रियलमी का बहुत टाइम हैंग करता है। तो यहाँ पर स्मूथ, मीडियम और बैलेंस में मीडियम में मैक्सिमम खेल सकते हैं, एच डी यहाँ पर अवेलेबल नहीं है। और इसमें अगर देखा जाए balance, medium, smooth, medium, H D यहाँ पर अवेलेबल नहीं। तो दोनों का अगर ग्राफिकल पॉइंट ऑफ व्यू देखा जाए दोनों का ही सेम है, उसमें ज़्यादा अंतर नहीं है। सो मैं चलिए जल्दी से निकल जाता हूँ यहाँ से। बस ये हो जाता है हैंग, बस ये मैक्सिमम टाइम हैंग कर दिया जाता है। मतलब रियलमी का ये एक दिक्कत है, मतलब कितना बार एप्लीकेशन क्रैश करता है आप लोगों को क्या पता, जब आप इस्तेमाल करेंगे तब आपको पता चलेगा कि ये कितना बार एप्लीकेशन क्रैश करता है। मैं तो अभी इंडिविजुअल एप्लीकेशन दिखा रहा हूँ, जब भी आप मल्टीपल एप्लीकेशन देखेंगे तब क्रैश करता है। तो चलिए एसफॉल्ट 9 एक बार खोलते हैं। तो यहाँ पर ऑटोमेटिकली इन्फिनिक्स ने काफ़ी बेटर काम किया, इन्फिनिक्स ने फास्ट इस एप्लीकेशन को ओपन किया है। सो इस बारे में इन्फिनिक्स को फुल पॉइंट मिलता है। टेस्ट रिजल्ट में जैसे आपने देखा realme C11 काफी अच्छा काम किया कुछ कुछ जगह पर, बट रियल लाइफ सिनेरियोज थोड़ा सा डिफरेंट है। जब आप बैक टू बैक एप्लीकेशन इस्तेमाल करते हैं, मल्टीटास्किंग करते हैं, तब ये स्मार्टफोन आपको बहुत दिक्कत देगा। फर्स्ट ऑफ ऑल यूआई काफी स्लो एंड लैगी है, उसके साथ साथ एप्लीकेशन बहुत ज्यादा क्रैश होता है। जी हाँ, मैं जब ये सब एप्लीकेशन डाउनलोड कर रहा था 3 से 4 बार I think Google Play Store crash कर गया, यूट्यूब 2 बार क्रैश किया। उसके साथ साथ टेस्टिंग के टाइम में ओकला का जो एप्लीकेशन है जहां से हम लोग स्पीड टेस्ट करते हैं वो भी एक बार क्रैश कर गया। तो ये सब चीज बहुत बार हुआ है। सो ये एक चीज आपको ध्यान में रखना पड़ेगा, दो जीबी रैम आजकल के दिनों में एक्सेप्टेबल नहीं है भाई, मतलब मिनिमम तीन जीबी चाहिए।
दूसरे साइड में इन्फिनिक्स ने काफी अच्छा काम किया, हालांकि A25 स्लोअर प्रोसेसर है इन कंपेयर टू G35, लेकिन ओवरऑल इसका परफॉर्मेंस मुझे काफी सही लगा। और मोस्ट इंपॉर्टेंटली ऐप या फिर मल्टीटास्किंग ये काफी अच्छे से करता है और रैम मैनेजमेंट भी इसका काफी अच्छा है। मैं फ्रैंकली आपको बताऊंगा रियल लाइफ सिनेरियो में अगर आप आठ हजार रुपए के अंदर स्मार्टफोन लेना चाहते हैं, आग बंद करके Infinix Smart 4 Plus ले सकते हैं। There is no point of buying Realme C11, क्योंकि मैं काफी शॉक्ड हो गया Flipkart में इतना सारा रिव्यू देख के कि इतना सारा यूनिट लोगों ने लिया है, मतलब वो लोग कैसे इस्तेमाल कर रहे हैं। As a reviewer, as a user मैंने दोनों फोन इस्तेमाल करके देखा। इससे पहले भी मैंने रियलमी का टू जी बी रैम वाला स्मार्टफोन इस्तेमाल किया है, मुझे काफी अजीब लगा है कि ये स्मार्टफोन लेके इंसान कैसे इस्तेमाल कर सकता है, क्योंकि ये काफी लैगी है। हाँ, ये अभी हो सकता है जो लोग नया नया स्मार्टफोन इस्तेमाल कर रहे हैं उन लोगों के लिए ये वाला स्मार्टफोन अच्छा लगे। मेरा एक्सपेक्टेशन हो सकता है थोड़ा सा बेटर है क्योंकि मैं डिफरेंट डिफरेंट स्मार्टफोन इस्तेमाल करता हूँ, तो ये टोटली वेरी करता है person to person. But frankly speaking out of this two device Realme से बेटर होगा Infinix Smart 4 Plus, that is my personal recommendation. लेकिन आप अपना पैसा खर्चा करने से पहले एक बार नहीं दस वीडियो देखो, दस रिव्यू देखो, उसके बाद कोई भी स्मार्टफोन के अंदर पैसा खर्चा करो, क्योंकि ये टोटली मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस रहा है जो मैंने आप लोगों से शेयर किया। वीडियो अगर अच्छा लगे वीडियो को लाइक शेयर, उसके साथ साथ data dock को SUBSCRIBE कर सकते हैं ऐसे लेटेस्ट टेक्नोलॉजिकल वीडियोस देखने के लिए। सो इस वीडियो में अभी तक इतना ही। This is your host Amit signing off from Data. Hope to see you in my next video. Bye bye.